नमस्कार दोस्तों, अभी अभी 8 फरवरी 2021 को घोषित हुए चुनाव रिजल्ट में बीजेपी का सुपड़ा साफ हो गया है। जी हाँ, किस राज्य में चुनाव था, कौन सा चुनाव था, आपको बताएंगे विस्तार से। वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के सुपर बाउल में किसान आंदोलन से जुड़ी विज्ञापन चलने के बाद बीजेपी नेताओं में खलबली मच गई है। क्या है खबर, आपको पूरी विस्तार से बताएंगे। वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार के मालिकाना हक वाली कंपनियां अब महज दो दर्जन तक सिमट सकती हैं, जो पहले 348 थी। इस खबर में भी क्या कुछ है आपको पूरा विस्तार से बताएंगे। वहीं दूसरी तरफ मोदी सरकार पर ओवैसी ने हमला बोल दिया है। मोदी सरकार पर ओवैसी ने क्या कहा है इस वीडियो में आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले क्या आपको भी लगता है कि बीजेपी का चुनाव में सुपड़ा साफ होने वाला ही था या नहीं? कमेंट करके हमें जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए बढ़ते हैं पहले बड़ी खबर की तरफ। आपको बता दें, पांच ऐसे राज्य हैं जहां पर विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और इन चुनावों से पहले और राज्य के नतीजे घोषित कर दिए गए हैं। दरअसल आपको बता दें, ये चुनाव पहले हुआ था, नतीजे अब फाइनल घोषित कर दिए गए हैं, जिसमें बीजेपी का सुपड़ा साफ हो गया है। जी हाँ, आपको बता दें, राजस्थान के निकाय चुनाव का परिणाम घोषित हो गया है। राजस्थान का निकाय चुनाव तीन चरणों में किया गया था। पहले चरण में बीजेपी और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर हुई थी। वहीं दूसरे चरण में कांग्रेस ने बीजेपी का सुपड़ा साफ कर दिया था। तीसरे और अंतिम चरण में भी कांग्रेस ने बीजेपी का सुपड़ा साफ कर दिया है। लेकिन निकाय चुनाव होने के बाद अब यहाँ निकायों के अध्यक्ष पद का भी चुनाव हुआ है और इन चुनाव के जो नतीजे घोषित किए गए हैं वो चौंका देने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं, बीजेपी के अंदर राजस्थान में वसुंधरा गुट अलग है और जो उनके प्रदेश अध्यक्ष हैं उनकी गुटबाजी अलग है और यही वजह है कि इसका सीधा असर यहाँ की निकाय चुनाव में देखने को मिला है। अजमेर नगर निगम समेत नब्बे निकाय चुनाव के रिजल्ट घोषित कर दिए गए हैं। हम आपको एक एक करके बताएंगे कि कहां से कौन सी पार्टी जीती है। नागौर की कुचामन नगर पालिका पर 38 साल बाद कांग्रेस ने भाजपा प्रत्याशी को हरा दिया है। जी हां, और इसी के साथ कांग्रेस ने इतिहास रच दिया है। यहां कांग्रेस के उम्मीदवार आसिफ खान ने बीजेपी के उम्मीदवार हरीश कुमावत को हरा दिया है। इस तरीके से कांग्रेस ने एक बार फिर बीजेपी से बाजी मार ली है। कांग्रेस ने 48 निकायों में अपना कब्जा जमाया, जबकि बीजेपी सैंतीस निकायों में ही अपने बोर्ड बना सकी। आपको बता दें कि 28 जनवरी को 90 निकायों में हुए चुनाव में जहां बीजेपी 25 निकायों पर आगे रही, वहीं कांग्रेस को 19 सीटों पर बहुमत मिला था। वहीं कांग्रेस ने यह दावा किया था कि 90 में से 50 बोर्डों पर अपना कब्जा जमाएंगे, और लगभग निकाय चुनाव में कांग्रेस सफल भी हुई है, क्योंकि जहां 48 स्थानों पर कांग्रेस ने अपना बोर्ड स्थापित किया है, वहीं बताया जा रहा है कि दो स्थानों में निर्दलीय की ओर से जो बोर्ड बनाया गया है वो भी कांग्रेस समर्थित हैं। आपको बता दें कि निकाय चुनाव में सीएम अशोक गहलोत के निर्देशों पर निकाय चुनाव के लिए प्रदेश के कई मंत्री और विधायकों ने अपनी ताकत झोंक दी थी। वहीं बीजेपी ने भी सभी स्थानों पर अपना पुरजोर लगा रखा था। आपको बता दें कि राजस्थान में एक सौ छियानवे निकाय चुनाव हैं। इसमें से 2019 से अब तक चार अलग अलग चरणों में चुनाव हुए हैं और बीते सप्ताह नब्बे निकायों का चुनाव हुआ है। वहीं रविवार को यहाँ अध्यक्ष पद को लेकर जंग देखने को भी मिली। हालांकि पिछली बार नब्बे निकायों में से साठ में भाजपा और 25 में कांग्रेस काबिज थी, लेकिन इस बार बाजी उलट गई है और कांग्रेस 48 निकायों में अपना बोर्ड बनाने में कामयाब हुई है। और ख़ास बात यह रही है कि निर्दलीय की भूमिका इस चुनाव में बेहद महत्वपूर्ण थी। वहीं दूसरी तरफ किसान आंदोलन से जुड़ा विज्ञापन अमेरिकन नेशनल फुटबॉल लीग यानी सुपर बाउल में भी चलाया गया और इसका वीडियो भी जैजी बी ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से शेयर किया है और इसी के साथ विदेशों में भी इसका खूब ध्यान खींचा जा रहा है। आपको बता दें, अमेरिका की सुपर बाउल में विश्व प्रसिद्ध विज्ञापन ही प्रसारित किए जाते हैं। सुपर बाउल में किसान आंदोलन से जुड़े विज्ञापन का एक वीडियो को जैबी बी ने अपने ट्विटर हैंडल से शेयर किया है। उन्होंने इस वीडियो को साझा करते हुए लिखा है कि दुनिया इसे देख रही है। World is watching farmer ad played at Super Bowl. Super Bowl में प्रसारित किया गया किसान आंदोलन का यह विज्ञापन लोगों का खूब ध्यान खींच रहा है। वहीं विज्ञापन से जुड़े वीडियो को साझा करते हुए उन्होंने लिखा कि दुनिया देख रही है, किसानों का विज्ञापन सुपर बाउल में भी चलाया गया है। आपको बता दें कि सुपर बाउल में हमेशा कमर्शियल विज्ञापन ही चलाए जाते थे, लेकिन इस बार अमेरिकन फुटबॉल लीग ने सबका ध्यान किसान आंदोलन की ओर खींचने की कोशिश की है और इसके साथ ही सुपर बाउल में आंदोलन को प्रसारित करते हुए इसे मानव इतिहास का सबसे बड़ा आंदोलन बताया गया है। हालांकि अभी यह साफ नहीं हो पाया कि आंदोलन के लिए इतने पैसे किसने दिए हैं। सुपर बाउल में चलाया गया किसान आंदोलन का यह विज्ञापन न केवल कैलिफोर्निया बल्कि दूसरे राज्यों में भी चलाया गया। इस 30 सेकंड के विज्ञापन की शुरुआत मार्टिन लूथर किंग जूनियर के कोट से हुई, जिसमें भारत में हो रहे इस किसान आंदोलन को इतिहास का सबसे बड़ा आंदोलन बताया गया। आपको बता दें कि सुपर बाउल के दर्शक काफ़ी ज़्यादा हैं। ऐसे में इस गेम के दौरान प्रसारित होने वाले विज्ञापन भी काफ़ी महंगे होते हैं। सुपर बाउल एड्स डॉट कॉम के मुताबिक इस साल बत्तीस सेकंड के विज्ञापन के लिए करीब साढ़े पाँच मिलियन डॉलर का भुगतान किया गया है। किसान आंदोलन के अलावा सुपर बाउल में अमेजन, उबर ईट्स और वेरिजोन से जुड़े विज्ञापनों का भी प्रसारण किया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ सरकार सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों की संख्या घटकर सिर्फ दो दर्जन तक सीमित कर सकती है, जो 300 से भी ज़्यादा थी।
दरअसल सरकार ने इस बजट में सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के निजीकरण की नई नीति पेश की है। इसके तहत नॉन कोर सेक्टर की कंपनियों का निजीकरण करने के साथ साथ घाटे वाली सरकारी कंपनियों की बंद करने की योजना है। सरकार के उच्च पदस्थ सूत्रों के अनुसार उन्होंने बताया कि नीति आयोग के सुझावों के आधार पर केंद्रीय कैबिनेट तय करेगी कि सरकार के पास कितनी कंपनियाँ बची रहनी चाहिए। नीति आयोग को उन कंपनियों की पहचान करने की ज़िम्मेदारी दी गई है जिनका मालिकाना हक प्राइवेट प्लेयर के हाथों बेच दिया जाएगा। बजट में साफ़ कहा गया है कि अब सिर्फ़ चार प्रमुख कोर सेक्टर ही होंगे और इसमें अधिकतम तीन से चार सरकारी कंपनियाँ ही रहेंगी। बाकी जिन क्षेत्रों में सरकारी कंपनियाँ काम कर रही हैं, सरकार उन्हें बेच देगी और इस तरह दो दर्जन से भी कम कंपनियाँ सरकार के अधीन होगी। इसमें बैंक और इंश्योरेंस भी शामिल है। वित्त मंत्री ने अपने तीसरे बजट में परमाणु ऊर्जा, अंतरिक्ष रक्षा, परिवहन, दूरसंचार, बिजली, पेट्रोलियम, कोयला और दूसरे खनिज, बैंकिंग, इंश्योरेंस और वित्तीय सेवाओं को रणनीतिक क्षेत्र बताया था। नई नीति में कहा गया है कि इस रणनीतिक क्षेत्र में सरकारी उपक्रमों की न्यूनतम मौजूदगी होगी। रणनीतिक क्षेत्र की केंद्र सरकार के अधीन आने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों का निजीकरण किया जाएगा या फिर उनका सहायक कंपनियों में विलय किया जाएगा या फिर उन्हें बंद कर दिया जाएगा। गैर रणनीतिक क्षेत्र की कंपनियों का निजीकरण ही होगा, वरना इन्हें बंद कर दिया जाएगा। सरकार ने अपनी नीति में साफ़ कर दिया है कि महामारी के आर्थिक दुष्प्रभावों से निपटने के लिए सरकार को पड़ने वाली नकदी की ज़रूरत पूरा करने और प्राइवेट सेक्टर एवं वैश्विक निवेशकों को आकर्षित करने की दिशा में यह कदम उठाने पड़ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ़ आमीम के प्रमुख ओवैसी ने रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि प्रदर्शनकारी किसानों को रोकने के लिए दिल्ली में राजमार्ग को खोदने और कील लगाने के बदले सरकार को यही कदम चीन की आक्रामकता को रोकने के लिए लद्दाख में उठाना चाहिए था।
नरेंद्र मोदी की सरकार किसानों को रोकने के लिए कीले लगा दिए, कीले लगाए। पुलिस का काम लॉ एंड ऑर्डर का पुलिस हाईवे खोद रही है, दिल्ली पुलिस। हाईवे खोद के कीले लगाए और पुलिस वालों को वो लंबे लंबे क्या बोलते हो वो आयरन के रॉड दिए। मोदी जी, आपसे एक अपील कर रहा हूँ, बुरा मत मानिए, अगर यही कीले आप लद्दाख में लगा देते तो चीन की फौज नहीं आती। यही आप खोद के रख देते तो गलवान में पी एटीन पे आज भी हम जाकर अपनी फौज को भिजा सकते थे। मोदी जी, वहां पर कीले नहीं लगाए आपने, क्यों?
ओवैसी ने नरेंद्र मोदी से अपील की कि वह किसानों की मन की बात को सुने। उनका इशारा प्रधानमंत्री के रेडियो कार्यक्रम की ओर भी था। उन्होंने एक रैली में कहा कि अगर आपने लद्दाख में कीलें लगाई होती तो चीनी सैनिक भारत में नहीं घुसते। आपने लद्दाख में कीलें नहीं लगाई, जहां भारतीय सेना के 18 जवान शहीद हो गए। अगर आपका सीना छप्पन इंच का होता तो आप चीन को सबक सिखा चुके होते। उन्होंने कहा कि मोदी जी एक बार फिर चीन का नाम तक नहीं लिया, वह सभी लोगों और सभी चीज़ों का नाम लेंगे लेकिन चीन का नहीं लेंगे। ओवैसी ने आरोप लगाया कि तीन कृषि कानून भारत के संविधान के खिलाफ है, क्योंकि कृषि राज्य का विषय है, इसलिए ऐसे में केंद्र का राज्य के विषय में कानून बनाने का कोई अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि इस कानून का विरोध कर रहे किसानों को खालिस्तानी कहा जा रहा है और आदिवासी दलितों को नक्सली और मुस्लिम को जिहादी बताया गया है, जो कि बहुत गलत है।